कि है लो दोस्तों स्वागत है आपका माय फार्मा टिप्स यूटूब चैनल पर आजम शुड़ों में मोक्यूफोर यल्पी आइड्रॉप के बारे में पूरी जैन कर लेने मोक्यूफोर यल्पी आइड्रॉप का मेंली यूज आपको से जुड़ी समस्या दूर करने में किया वेल फ्रेंड्स वीडियो स्टाट करने से पर एक छोटी से रिक्वेस्ट है अगर आप चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आकन को भी प्रेस करें क्यूंकि मैं आपके लिए ऐसा ही हेल्थ और मेडिसिन से जुड़ी वीडियो लाते रहता हूं तो च बात करते हैं इस ड्रॉप में मौझूद कंटेंड के बारे में मौकीफोर यलपी आई ड्रॉप में लोटेप्रेडनॉल एटाबोनेट 0.5 मौकजय और फ्लॉक्ससीन आएपी 0.5 यह कंटेंड समोइस्ट है इसमें मौझूद लोटेप्रेडनॉल एटाबोनेट यह एक खतम करके उन्हें दोबारा होने से रोपता है जो आखों में इंफेक्शन का कारण बनते हैं और यह आखों की सुजन से राहत भी देता है बात करते हैं इस ड्रॉप की उज़स के बारे में डॉक्टरी से किनके समस्या में स्तमाल करते हैं इस ड्रॉप का में लिउज आखो औक्राइब करते दौक्टर इसद्राप करते हैं इन से समय हैं के निकृतर करने में इन्से भी और यह त्याप करने के लिए आप अपने डौक्टर या फार्मसित से संपर्खकर सकते नग् année का इस भास इस्टमाल करने के तरहने में याद करके दोस्तों इस ड्रॉब का डूस आपकी उमर और आयो पर नेडदर्ग रहता है इसलिए आप अपने आख़ों की समस्या अपने डॉक्टर को बता कर इस ड्रॉब का डूस उनसे निच्चित कर ले इसे अपने मन से घर पर न ले सैड इफेक्ट इस ड्रॉप के इस तमाल से अपने डॉक्टर से संपर्क करे इस ड्रॉप के इस तमाल से आपके आखों में जलन, आखों में सूजन आना, धुलिदी दुरुष्टि होना, आखे लाल होना, यह कुछ सैड इफेक्ट हो सकते Precaution यह सोटबर आपको इस ड्रॉप कि टामाव्ह कोयी सथीड़्य चाहिए दोलो यह जोटी के आनने समस्य है या फिर आपके कोई आख से जुड़ी सर्जेरी हुई हो तो उसकी सुचना भी आपने डॉक्टर को आवश्य दे इस ड्रॉप को केवल एक्स्टरनर यूज करें इस ड्रॉप को इस्तमाल करने से पहले से अच्छी तरह से शेक करें और बाद में यूज करें दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से helpful information मिली हो तो वीडियो को लाइक करें और My Pharma Tips YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें इस चैनल पर आपको हमेशा मेडिसेंडोस मिलते रहेंगे थैंकियो फॉर वाचिंग इस वीडियो